पाँच मिनट में गोलगप्पे। क्या? जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। आज हम पाँच मिनट में एकदम क्रिस्पी गोलगप्पे बनाएँगे, सिर्फ पाँच मिनट में। और इसी गोलगप्पे से आज हम Rajkachori भी बनाएँगे, बिना किसी मेहनत के, बिना किसी झंझट के। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले यहाँ हम गोलगप्पे का पानी बनाएँगे। तो इसके लिए मिक्सर जार में हम एक कप धनिया डाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे धनिया को अच्छे से धोकर सुखा लिया है। साथ ही में आठ से दस पुदीना के पत्ते, तीन से चार हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, वन टीस्पून जीरा, वन फोर टीस्पून हींग, वन टीस्पून काला नमक और साथ ही में वन टीस्पून वाइट सॉल्ट, सफ़ेद नमक। और यहाँ पर मैंने तीन से चार नींबू का रस लिया है। और इसी के साथ में हम आधा कप पानी डाल देंगे और अब हम इसे पीस लेंगे। तो देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से पिस चुकी हैं, ये देखिए। और अब हम इसमें ठंडा पानी डाल देंगे ताकि हमारा जो पानी है वो एकदम तैयार हो जाए। तो पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर करीबन एक से दो कप पानी डाला है और अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। तो यहाँ पर पानी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसमें अब हम फोर टेबलस्पून बूंदी डाल देंगे ताकि वो जो गोलगप्पे का जो फील आता है ना स्ट्रीट पे, वैसा फील आए। और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा पानी पूरी का पानी बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसकी फिलिंग भी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू को चॉप कर लिया है, साथ ही में वन फोर्थ कप काले चने, इसे भी बॉईल करके डाला है। इसी के साथ में नमक, तो मैं यहाँ पे सेंधा नमक और ब्लैक सॉल्ट दोनों का यूज़ कर रही हूँ, दोनों हाफ हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून ही जीरा पाउडर और इसी के साथ में हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। आप मसाले अपने हिसाब से कम ज़्यादा या और भी डाल सकते हैं और इसे भी एक बार मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पे गोलगप्पों की फिलिंग भी तैयार है, गोलगप्पे का पानी भी तैयार है, बस गोलगप्पे ही रह गए हैं। तो चलिए पाँच मिनट में उसे भी बना लेते हैं।
ये देखिए, ये एक जायको नाम की कंपनी है जिसके गोलगप्पे मिलते हैं जिसे हम फ्राई करते हैं। ये ऐसे ओवल शेप में होते हैं। आपको मार्केट में किसी और कंपनी का भी ये मिल जाएगा। ये देखिए, ये ऐसे ओवल शेप के होते हैं। जो हम स्ट्रीट पे खाते हैं ना, ये वही गोलगप्पे होते हैं। इसे आप एक दिन तक रख सकते हैं, आप फ्राई करके, ये सौगी भी नहीं होते हैं। तो ऐसे कोई और कंपनी भी आपको मिल जाएगी। तो मैंने बोला था ना सिर्फ पाँच मिनट में गोलगप्पे बनाएँगे, तो चलिए अब इसे फ्राई करके भी दिखाती हूँ। तो तेल को मैंने यहाँ पे एकदम गर्म कर लिया है और अब हम इसमें अपने गोलगप्पे डालेंगे। तो थोड़े-थोड़े करके डालना है ताकि अच्छे से फूलें और फ्लेम एकदम हाई रखना है और जब ये फूलें तब इसे थोड़ा कम करके इसे स्लो फ्लेम पे आपको पकाना है। ये देखिए, ये कितने अच्छे फूल रहे हैं। कोई कह सकता है कि ये आपने नहीं बनाए हैं। ये देखिए, सारे गोलगप्पे एकदम परफेक्ट फूले हैं, मोटे-मोटे, बड़े-बड़े। और इसे हल्का सा लाइट गोल्डन आने तक फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे फ्लेम अभी मैंने कम कर रखा है, हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये अच्छे से फ्राई नहीं होंगे। ये देखिए, अभी इनमें अच्छा सा कलर आ चुका है और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो प्लेट पे ऐसे आपको जो है पेपर टॉवल लगा लेना है। वैसे इसमें इतना ऑयल नहीं होता है, लेकिन फिर भी तो हम इसे ऐसे पेपर टॉवल पे निकाल लेंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट गोलगप्पा बना है। आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ना आटा लगाने की ज़रूरत है। ये पैकेट एक किलो का आता है और इसमें करीबन 500 ऐसे चिप्स होते हैं। तो आप इसे साल भर तक चलाकर खा सकते हैं जब भी आपका मन करे। तो चलिए मैं अब आपको एक गोलगप्पा बनाकर भी दिखाती हूँ ताकि आपके मुंह में भी पानी आ जाए और आप भी इसे जल्दी से जाकर लेके आएँ और घर पे इसे ट्राई करें। सुनिए इसकी आवाज़, सुनिए कितने क्रिस्पी हैं।
हाँ इसमें देख के करो तो आपको इजी रहेगा।
वाह, देखिए दोस्तों कितने अच्छे गोलगप्पे लग रहे हैं। यमी, इसका स्वाद एकदम बेहतरीन। तो चलिए अब इसे Rajkachori भी बनाते हैं। यहाँ पर बाउल में हम दो उबले हुए आलू डाल देंगे, साथ ही में हाफ कप स्प्राउटेड मूंग, थोड़ी सी धनिया, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, नमक। तो मैं यहाँ पे सेंधा नमक और काला नमक दोनों यूज़ कर रही हूँ, आप सफ़ेद नमक भी यूज़ कर सकते हैं। काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून और एक बार इन सबको मिला लेंगे। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा या फिर कुछ और भी ऐड कर सकते हैं।
ये Rajkachori की स्टफिंग भी रेडी है, हमने इसे बहुत ही सिंपल रखा है। तो चलिए अब इसे बना लेते हैं। तो जो गोलगप्पा हमने बनाया था उसमें हम ये स्टफिंग डाल देंगे सबसे पहले। साथ ही में इसके हरी चटनी, थोड़ी सी प्याज, इमली की चटनी, दही, सेव, फिर से चटनी, हरी चटनी, थोड़ी सी इमली चटनी, फिर से दही, सेव, थोड़ी सी प्याज और अनारदाना और फिर से थोड़ी सी इमली चटनी, धनिया और साथ में अदरक के टुकड़े यानी कि जिंजर जूलियंस। तो तैयार है हमारी Rajkachori. देखते ही मुंह में पानी आ गया ना। बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसे आप एक एक करके ही बनाएं और खाएं, जैसे हम गोलगप्पे एक एक करके बनाते हैं, नहीं तो ये सौगी हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Thank you, bye bye.